तो my dear student, आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA 3rdsemester के political science यानी rajniti shastra के पूरे के पूरे सिलेबस और मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में। तो वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है जो भी हमारे स्टूडेंट हैं जिनको आने वाले दिनों में rajniti shastra यानी कि political science की भी परीक्षा देनी है, उनको ये वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए। आपको पता चलेगा कि जो आपकी परीक्षा होने वाली है आने वाले दिनों में, उसमें जो प्रश्न आएंगे वो कहाँ से आएंगे, किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है, क्या मामला है, पूरा कंप्लीट आपको प्रोसेस और उसकी जानकारी यहाँ पर मिलने वाली है। तो बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। जो भी हमारे स्टूडेंट BA फर्स्ट ईयर को पास करके BA 2nd year में आते हैं तो उनको BA 3rd semester की परीक्षा देनी होती है, ठीक है। यानी कि आपने पहले फर्स्ट सेमेस्टर की परीक्षा दी, उसमें पास हो गए तो सेकेंड सेमेस्टर में आए, सेकेंड सेमेस्टर पास कर लिया तो थर्ड सेमेस्टर में आ गए, तो ये थर्ड सेमेस्टर यानी कि BA 2nd year semester third, ठीक है, ओके। BA द्वितीय वर्ष में आपको थर्ड सेमेस्टर की परीक्षा देनी होती है और प्रश्न पत्र का नाम है पॉलिटिकल प्रोसेस इन इंडिया, ठीक है, पॉलिटिकल प्रोसेस इन इंडिया। और पूरी जानकारी आपको यहाँ पर दिख ही रही होंगी। सौ नंबर का पेपर हो, मतलब पचहत्तर का नंबर होता है, पचहत्तर नंबर का पूर्णांक होता है, ठीक है, जब आप परीक्षा देने जाएंगे। और ध्यान रखना है इस बात का और कि आप लोगों का जो पूरा का पूरा जो सिलेबस है ना, ये इंग्लिश में है और ये आठ यूनिट में डिवाइड है। आप चैप्टर बोले, यूनिट बोले, टॉपिक्स बोले, सब एक ही है, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा जो सिलेबस है इंग्लिश में है, लेकिन इसको हमने हिंदी में कन्वर्ट कर लिया है ताकि आप अच्छे से समझ सके और हम आपको अच्छे से समझा सकें, इसलिए पूरे सिलेबस को मैंने हिंदी में कन्वर्ट कर लिया है। तो चलिए आते हैं पूरे पूरे सिलेबस की ओर। और मैं आपको ये भी बता दूं, जितने भी प्रश्न आएंगे आपकी परीक्षा में, जो आज के इस वीडियो में आपको टॉपिक्स बताने वाला हूँ, सिलेबस बताने वाला हूँ, यहीं से आएंगे, इसके बाहर से कुछ नहीं आएगा। तो ध्यानपूर्वक वीडियो को देखते रहिएगा। पहला यूनिट में कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जहाँ से प्रश्न बनेंगे जान लीजिए। पहला, उत्तर औपनिवेशिक भारत में लोकतांत्रिक लोकतांत्रिकीकरण की प्रक्रिया के बारे में बताइए। यहाँ पर एक वर्ड है औपनिवेशिक। तो औपनिवेशिक का मतलब यही होता है कि जब कोई एक देश दूसरे देश के दबे दबदबे में रहता है, अंडर में रहता है, उसकी जो सिस्टम है, वहाँ का जो सांस्कृतिकरण है, सामाजिक प्रक्रिया है, ठीक है, उसको अपने अंडर कर ले, अपने अंडर मैनेज मैनेज कर ले, ठीक है, तो उसको बोला जाएगा औपनिवेशिक। तो उत्तर औपनिवेशिक भारत में लोकतंत्र यानी कि जो लोकतंत्र है इसकी प्रक्रिया क्या है उसके बारे में लिखना है। ये भी एक महत्वपूर्ण टॉपिक है जहाँ से प्रश्न बनेंगे कि अब उत्तर औपनिवेशिक भारत के बारे में बताइए, उत्तर औपनिवेशिक भारत के लोकतांत्रिकीकरण प्रक्रिया को समझाइए, ऐसे प्रश्न बनेंगे, ठीक है। अगला है पॉइंट यही में कि लोकतंत्र के आयाम। लोकतंत्र के कई सारे आयाम हैं लोकतंत्र, ठीक है, तो इसके सामाजिक आयाम है, आर्थिक है, राजनीतिक है, ये तीन प्रमुख आयाम हैं जिनको ध्यान रखना है।
ठीक है, और इनसे संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। ऐसा प्रश्न फंस सकता है कि लोकतंत्र के आयाम बताइए, ठीक है, तो वहाँ पर सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक आयामों के बारे में आपको लिखना होगा, ठीक है। फिर अगला पॉइंट है कि भारतीय को आकार देने वाले कारक आज़ादी के बाद से राजनीतिक व्यवस्था क्या है। तो हालांकि ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इतना ज़रूर ध्यान रखना, ये वाला और ये वाला, ठीक है, फर्स्ट यूनिट से। उसके बाद सेकेंड यूनिट में भारत में अर्ध संघवाद क्या है, यानी कि भारत में जो अर्ध संघवाद सिस्टम है उसके बारे में लिखना है। उसके बाद गठबंधन क्या होता है, तो गठबंधन आप लोग जानते होंगे कि बहुत सारी जो राजनीतिक दल पार्टियां होती हैं, ठीक है, वो आपस में जब एक साथ हो जाती हैं, जैसे कि इस समय भारत में गठबंधन हुआ था, अभी इलेक्शन रिसेंटली हुआ तो उसमें बहुत सारी पार्टियां एक हो गई थी, जैसे कि आपने राहुल गांधी और प्लस अखिलेश यादव जी की पार्टी, ठीक है, और कुछ बिहार की पार्टियां हैं, ठीक है। इसी तरह कई सारी जो पार्टियां हैं वो एक साथ मिलके जब अपने आप मतलब कि अपनी पार्टी के लिए वोट मांगते हैं, ठीक है, तो उसको गठबंधन कहा जाता है, जहाँ पर एक से अधिक जो पार्टियाँ होती हैं, ठीक है, वो एक साथ अपना जुड़ाव कर लेती हैं, आपस में समझौता कर लेती कि हाँ जो आएगा वोट वो हमारा ही होगा, गठबंधन में ही जुड़ेगा, मतलब कि एक ही हो जाएगा। दस आपको मिले, दस आपको मिले, दस आपको मिले, तो ये नहीं कि अलग अलग होगा, वो दस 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 मिला के तीस हो जाएगा, तीस, ठीक है, एक कलेक्ट होगा, तो इसको कहा जाता है गठबंधन। और राजनीतिक दल और पार्टियां प्रणाली के बारे में बताना, तो राजनीतिक दल जैसे जो कि आप लोगों को मालूम है कि बहुत सारी पार्टियां हैं, ठीक है, जैसे कि भाजपा हो गई, ठीक है, सपा हो गई, कांग्रेस हो गई, ठीक है, बसपा हो गई, निर्दलीय बहुत सारी पार्टियां हैं, ठीक है। तो इसी तरह इन पार्टियों के बारे में लिखना है, राजनीतिक दल और पार्टी के बारे में इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है भी। और यूनिट नंबर थर्ड थर्ड में आपको लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का प्रभाव, इसमें शहरी और स्थानीय स्वशासन के बारे में लिखना होगा आपको। यहाँ पर एक क्वेश्चन ये बन सकता है कि लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण के बारे में बताइए या इसका क्या अभिप्राय है। उसके बाद यहाँ पर एक और टॉपिक से संबंधित क्वेश्चन बन सकता है कि शहरी और स्थानीय स्वशासन में डिफरेंस बताइए। शहरी का मतलब शहर, स्थानीय मतलब जहाँ पर आप रह रहे हो, ठीक है, वहाँ के स्वयं स्वशासन मतलब कि स्वयं के शासन के बारे में आपको लिखना है। एक ये महत्वपूर्ण टॉपिक्स यहाँ से भी हो गया, शहरी और स्थानीय स्वशासन में अंतर बताइए, फिर संबंध बताइए, ठीक है, इनके बारे में तैयार कर लेंगे। उसके बाद अगला पॉइंट इसी में है कि भारतीय संविधान का तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संशोधन जो किया गया था, भाई हमारे देश का जो संविधान है उसमें बहुत सारे अनुच्छेद हैं और बहुत सारे समय समय पर उसमें संशोधन भी किए गए हैं, कुछ अपडेट किया गया है, कुछ पुराना था, कुछ नया उसमें डाला गया है, कुछ चीज़ें छूट गई थी उनको डाला गया था। तो भारतीय संशोधन बहुत सारे संशोधन हुए, लेकिन जब तिहत्तरवां यानी कि तिहत्तरवां बार जब संशोधन किया गया तो वो कौन सा संशोधन था, उसमें क्या किया गया था। इसी तरह आपको चौहत्तरवां संशोधन जो हुआ था उसमें क्या संशोधन हुआ था उसके बारे में आपको तैयार कर लेना है। एक बहुत बड़ा रामबाण टॉपिक से यहाँ से प्रश्न बनेगा, ठीक है।
उसके बाद यूनिट नंबर फोर्थ में आ जाएंगे। इसमें दबाव समूह क्या है? दबाव समूह का मतलब होगा कि किसी फोर्स करना, आपको दबाव बनाना कि आप इस पार्टी को नहीं इस पार्टी को वोट दीजिए, आप वोट मत डालने जाइए। तो इस तरह के जो दबाव समूह हैं, ये Political Science का सब्जेक्ट है, तो इसी से संबंधित है। दबाव समूह का मतलब प्रेशर, ठीक है, कि आपको दबाव बनाना जा, बनाया जा रहा है किसी समूह के द्वारा, ये भी पूरे समूह को बना, दबाव में डाला जा रहा है कि आप इस पार्टी को वोट दीजिए, नहीं तो आप वोट ही मत देने जाइए, ऐसे चीज़ें। उसके बाद मतदान व्यवहार के निर्धारक। मतदान व्यवहार यानी कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है जो वोट होती है वो व्यवहार के निर्धारण के अनुसार दी जाती हैं। जैसे कि आप किसी पार्टी को सपोर्ट करते हो, आपके बहुत क्लोज फ्रेंड हैं, तो हम कहेंगे ठीक है भाई कि आप जो कह रहे हैं हम उसी पार्टी को वोट दे देते हैं। जाति एवं राजनीति, जाति को, जाति एवं राजनीति एक बहुत बड़ा टॉपिक है। आजकल आप लोगों ने सुना होगा कि जाति के नाम पर वोटिंग होती है, जाति के नाम पर राजनीति चलाई जाती है। इसका अर्थ ये होता है कि मान लीजिए कि कोई गवर्नमेंट है जो मान लीजिए कि यादव लोगों की है, ठीक है, तो वो क्या करेंगे, ठीक है, यादव लोग मान लीजिए कोई जैसे कि आपने देखा होगा हमारे ये उत्तर प्रदेश में, बिहार में भी, ठीक है, दोनों में काफ़ी दिनों तक यादव की सरकार थी, ठीक है। तो क्या होता है ना कि जात के नाम पर वोट करते हैं, वो बोलते हैं कि हमारी जात का एक कैंडिडेट है तो हम इसी को वोट देंगे। उनको भले ही वो सुविधाएं ना दें, भले ही उनको कोई स्कीम आए उसके वो पात्र ना हो, ठीक है, उनको किसी प्रकार की सुविधाएं ना मिलती हों, लेकिन जाति को लेकर वो उन्हीं को वोट देंगे, चाहे उनसे सुविधा कुछ मिले चाहे ना मिले, चाहे उनका नुकसान हो। तो इस तरह की चीज़ों को, ठीक है, जाति वादी राजनीति बोला जाता है, ठीक है, जाति के नाम पर वोट लेना, जातवादी राजनीति, ठीक है। तो ये नहीं करना चाहिए। आप किसी भी जाति के हों, किसी भी धर्म के हों, जो नियम कानून है, आप चाहे जैसी किसी भी जात का कोई भी कैंडिडेट हो या किसी भी धर्म का हो, अगर वो सही ए, मतलब कि सही डिसीजंस लेता है, सही चीज़ें मतलब कि लोगों तक समाज में उतारता है, सुविधाएं देता है, ठीक है, तो वो एक परफेक्ट इंसान कहलाएगा, वहाँ पर जाति नहीं देखी जाएगी, ठीक है। तो आपको अगर वोट देना है तो ये ना सोचे कि हम इस जात के हैं तो हम इसी जात के कैंडिडेट को वोट देंगे। आप सही कैंडिडेट चुनिए, सही कैंडिडेट को वोट दीजिए, जिससे आप लोगों को सही मतलब कि अपॉर्चुनिटी यानी कि सही आपको बहुत सारी स्कीम्स जो हैं, बहुत सारी जो सुविधाएं हैं, जो डेवलप कर रहा हो भारत को या फिर अपने समाज को, अपने क्षेत्र को, ठीक है, बढ़ाने में मदद कर रहा हो, राम रोशन कर रहा हो, ठीक है, विकास कर रहा हो, उसको देना चाहिए। तो इस प्रकार आप इस पे लिखेंगे, बहुत डिटेल में लिख सकते हैं। अगला कि चुनाव सुधार की आवश्यकता। चुनाव में बहुत सारी सुधार की आवश्यकता है, जैसे कि पैसे देकर लोग आप लोगों को मालूम है कि इलेक्शन जीत लेते हैं, लोगों को पैसा वितरण करके जीत लेते हैं। इसी तरह बहुत सारी चीज़ें हैं। या फिर आजकल आप लोगों को मशीन के माध्यम से वोट पड़ता है तो उसमें क्या होता है कि लोग जो ऊपर मेन गवर्नमेंट है वो आप चाहे जिसको भी वोट डालिए वो जाएगा मेन ही, जिन्होंने मतलब मेन जो आ, सरकार है उसी को वोट जाएगा, आप चाहे किस भी पार्टी का वोट डालें, तो ऐसा भी कर दिया जाता है। उसमें बहुत सारे सुधार की ज़रूरत है। इसी तरह अलगाव और समायोजन की राजनीति ये नहीं आएगा, लेकिन चुनाव में सुधार की आवश्यकता, जात के नाम पर वोट, जाति एवं राजनीति, दबाव समूह, मतदान के मतदान व्यवहार के निर्धारक, ये टॉपिक्स महत्वपूर्ण हैं। अब आ जाएंगे फिफ्थ नंबर यूनिट की ओर। इसमें भारत में धर्म और राजनीति निरपेक्ष, ठीक है, निर धर्म निरपेक्षता पर बहस। भारत में धर्म और राजनीति, तो आप लोगों को मालूम है कि भारत में धर्म को लेकर राजनीति जो की जाती है उसके बारे में लिखना है कि आप हिंदू धर्म के हैं तो हम हिंदू धर्म को ही सपोर्ट करेंगे, आप चाहे भारत देश को बेच ही क्यों ना लीजिए, आप अपने शहर को बेच ही क्यों ना लीजिए, आप अपने क्षेत्र का समाज का विकास करें या ना करें, हाँ आप आप हिंदू धर्म के तो हम हिंदू आपको ही वोट देंगे, या फिर आप, आप मुस्लिम धर्म के हैं तो हम आपको ही वोट देंगे, आप कुछ करें या ना करें। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, ठीक है। जो विकास, जो एलिजिबल है, जो टैलेंटेड है, जो देश को, समाज को, सोसाइटी को, अपने क्षेत्र को बढ़ा सक, विकास करने के लिए सोचता हो, शिक्षित हो, ठीक है, उसको ही वोटिंग करनी चाहिए। और भारत में धर्म को लेकर जो राजनीति चलती है इसके बारे में आप लिखेंगे। धर्म निरपेक्षता पर बहस, ये देखो इसी के बारे में बहस बहुत सारी होती रहती है, तो इन्हीं के बारे में लिखना है कि धर्म निरपेक्षता की वजह से जो बहस होती है, जो वाद विवाद होते हैं, उनके बारे में लिखना एक महत्वपूर्ण टॉपिक से भी है। यूनिट नंबर सिक्स में आपको धर्म, महिलाओं से संबंधित क्वेश्चन देखने को मिलेंगे कि राजनीतिक क्षेत्र में महिलाओं का क्या योगदान है या फिर राजनीतिक क्षेत्र में महिलाओं कितना आगे चली गई हैं, ठीक है, इसके बारे में लिखना है। और जाति और वर्ग के संबंध में सकारात्मक कार्रवाई नीतियाँ, जाति और वर्ग में संबंध अंतर, ये आपको तैयार कर लेना है। ये दो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं सिक्स नंबर यूनिट से, ठीक है। सेवन्थ नंबर यूनिट में आपको राष्ट्र निर्माण की चुनौतियाँ, यानी कि देश को मजबूत बनाने के लिए, देश को विकास विकसित करने के लिए और इम्प्रूव करने के लिए, या फिर राष्ट्र का निर्माण और अच्छे तरीके से करने के लिए, उसके लिए बहुत सारी चुनौतियां हैं, बहुत सारी कंडीशन है, बहुत सारी समस्याएं हैं, ठीक है। तो उनका सामना करते हुए देश को आगे बढ़ाने वाला ही नागरिक, बढ़ाने वाला ही प्रत्याशी एक परफेक्ट एक देश का बंदा कहलाता है, एक देश का आ, आम आदमी या फिर देश का आ, एक इंसान बेहतर जो बना सके राष्ट्र को, वो एक बेहतर इंसान कहलाता है, ठीक है। जो देश के लिए सोचे, देश के लिए देश के विकास के बारे में सोचे, देश के रहने वाले जितने भी आम जनता है उनके बारे में सोचे। तो राष्ट्र के निर्माण की बहुत सारी चुनौतियाँ जिसमें जातीयता यानी कि जाति है, भाषा है, क्षेत्रवाद है, ठीक है, और जाति है, ठीक है। तो ये कुछ प्रमुख टॉपिक्स हैं जो राष्ट्र निर्माण में चुनौतियाँ बनती हैं। ये देखो क्षेत्रवाद, भाषा, जात, जातीयता। उसके बाद ये भी महत्वपूर्ण टॉपिक है। अगला है कि बहुसंख्यक और अल्पसंख्यक सांप्रदायिकता के बारे में आपको तैयार कर लेना, बहुसंख्यक और अल्पसंख्यक पक्का आएगा, और प्लस भ्रष्टाचार जो होते रहते हैं इनके बारे में, ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक्स, फंसेगा पक्का। अगला यूनिट है दल बदल की राजनीति। दल बदल का मतलब ये हो गया कि जैसे आप भाजपा में थे और पाँच साल के बाद या तीन साल के बाद आप सपा में चले गए, ठीक है, और उसके बाद कुछ दिन रहने के बाद आप लोग कांग्रेस में चले गए, फिर आप लोग इसी तरह जितनी भी पार्टियां हैं उसमें पाँच साल में तीन साल में बदल बदल के आप पार्टियां बदल रहे हैं, तो उसको कहा जाएगा दल बदल की राजनीति, या फिर दल बदलू जो पार्टी या फिर नेता बदलता, दल बदलू नेता, ठीक है। तो दल बदल की राजनीति के बारे में लिखना है, एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। राष्ट्रपति शासन की राजनीति जो है उसके बारे में लिखना है कि राष्ट्रपति जो होता है उसके शासन की जो राजनीति होती है उसके बारे में पॉइंट वाइज लिखना है, ठीक है। तो ये रहा पूरा का पूरा सिलेबस और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। इन्हीं आठ यूनिट और टॉपिक्स से जुड़े प्रश्न पूछे जाएंगे आपकी परीक्षा में और इससे बाहर का कुछ नहीं आएगा। इसमें दिए गए जितने भी टॉपिक्स हैं इन सभी का जो क्वेश्चन का उत्तर है अगर आप इंटरनेट से पढ़ लेते तो बेहतर ही है, बाकी एक दो बार वीडियो देख लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ सिलेबस है क्या, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं क्या, ठीक है। बाकी हमारी आने वाले दिनों में जल्दी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड उसका आंसर सहित आपको वीडियो मिलेंगे, विद पीडीएफ सहित मिलेंगे, ताकि आप लोगों को समस्याएं ना हो, ठीक है। बाकी अभी के लिए आप इन सभी प्रश्नों का उत्तर, जो इन टॉपिक्स का उत्तर इंटरनेट पर सर्च करके पढ़ सकते हैं, ठीक है। बाकी हमारी क्वेश्चन आंसर वाली वीडियो जल्द आने वाली है, उसको जरूर ज्वाइन करिएगा। और ये आपका अपना ही चैनल success2u है, सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको सभी प्रकार की अपडेट, सभी प्रकार की वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहला मिल, सबसे पहले मिलता रहे। जय हिंद।